नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम करेंगे NCERT की छठी कक्षा की हिंदी पुस्तक वसंत भाग एक के पाठ दस, झाँसी की रानी कविता के प्रश्नोत्तर। प्रश्न अभ्यास के अंतर्गत सबसे पहले कविता से प्रश्न लिए गए हैं, जिसके अंतर्गत हमारा पहला प्रश्न है, किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। ये मुख्य पंक्ति है जिसके आधार पर दो प्रश्न पूछे गए हैं। इस पंक्ति के आधार पर हमें दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, इस पंक्ति में किस घटना की ओर संकेत है? यानी किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, ये पंक्ति किस ओर इशारा करती है? तो इसका उत्तर होगा, इस पंक्ति में रानी लक्ष्मीबाई के पति झांसी के राजा राजा गंगाधर राव की मृत्यु की घटना की ओर संकेत किया गया है। यानी राजा गंगाधर राव की आकस्मिक मृत्यु की ओर संकेत किया गया है, क्योंकि राजा वृद्धावस्था में मृत्यु को प्राप्त नहीं हुए थे, वो अचानक ही मृत्यु को प्राप्त हो गए थे और उनकी कोई संतान भी नहीं थी, निस्संतान ही वह मृत्यु को प्राप्त हो गए थे। और दूसरा प्रश्न है, काली घटा घिरने की बात क्यों कही गई है? काली घटा घिरने की बात क्यों कही गई है? क्योंकि जब राजा गंगाधर राव की मृत्यु हुई तो झांसी में चारों ओर अंधकार छा गया। जो रानी थी वो विधवा हो गई, उसकी सारी खुशियों का अंत हो गया, उनके जीवन में अंधकार छा गया। और जो झांसी में इतनी खुशियां थी, जो इतना खुशियों का वातावरण था जब लक्ष्मीबाई रानी बनकर आई थी, और कुछ ही समय पश्चात जब राजा की मृत्यु हो गई तो सब ओर केवल दुर्भाग्य के बादल मंडरा रहे थे। इसलिए यहाँ पर काली घटा घिरने की बात की गई है। जैसे जब सूरज उगता है तो सूरज की रोशनी से चारों ओर का वातावरण जो है वो प्रकाशित हो जाता है, लेकिन जैसे ही काले बादल आ जाते हैं तो वो प्रकाश को रोक देते हैं। उसी प्रकार झांसी में जो इतनी खुशियां थी, उन खुशियों पर किसी की नज़र लग गई थी और सब कुछ खत्म हो गया था, यानी चारों ओर अंधकार ही अंधकार छा गया था। इसलिए यहाँ पर काली घटा घिरने की बात कही गई है। हमारा अगला प्रश्न है, कविता की दूसरी पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहकर और उसमें नई जवानी आने की बात कहकर सुभद्रा कुमारी चौहान क्या बताना चाहती हैं?
तो सुभद्रा कुमारी चौहान इन पंक्तियों के माध्यम से हमें ये बताना चाहती हैं कि हमारा जो भारत देश था वो गुलाम था और गुलाम होने के कारण वो बहुत ही मायूस था, कुछ करने की क्षमता उसमें नहीं थी। जो हमारे भारतीय वीर थे वो ताकतवर होने के बावजूद भी आ, उनका जो साहस था वो कमज़ोर हो गया था। सभी अपने आप को असहाय महसूस करने लगे थे। ऐसा लगता था जैसे सारा देश जो है वो बूढ़ा हो गया है, क्योंकि एक जवान व्यक्ति होता है उसमें किसी भी कार्य को करने की क्षमता होती है, लेकिन जो एक वृद्ध व्यक्ति होता है वो किसी भी काम को करने की क्षमता उसमें नहीं होती। तो भारतवासी भी उस वृद्ध व्यक्ति के समान हो गए थे जो किसी भी कार्य को, यानी जो अंग्रेज़ों को देश से बाहर निकालने में समर्थ नहीं हो पा रहे थे, अपनी हिम्मत को जुटा नहीं पा रहे थे। लेकिन सन अठारह सौ सत्तावन में जब झाँसी की रानी आई तो उसके आने से देश में एक उमंग जाग उठी, यानी लोगों ने अपनी स्वतंत्रता की कीमत को पहचानना शुरू कर दिया। उनके अंदर जो वृद्धों की भांति जर्जर और निस्तेज था उसका अंत हो गया और स्वतंत्रता की जो चिंगारी थी वो उनके अंदर जागृत हो गई। उनके लोगों के अंदर संघर्ष की भावना जागृत हो गई। इसलिए भारत में नई जवानी की बात कही गई, यानी वृद्ध भारत जो कि बिल्कुल मायूस था, जो कि अंग्रेज़ों का गुलाम था, उसे वृद्ध का बूढ़ा कहा गया। और जब उनमें संघर्ष की भावना आ गई, जब उन्होंने अपनी स्वतंत्रता को पहचान लिया, तो उसके लिए नई जवानी की बात कही गई है। अगला प्रश्न है, झाँसी की रानी के जीवन की कहानी अपने शब्दों में लिखो और यह भी बताओ कि उनका बचपन तुम्हारे बचपन से कैसे अलग था। तो सबसे पहले हम झाँसी की रानी के विषय में लिखेंगे, जो कि हमने इस पूरी कविता को पढ़ा और इस पूरी कविता के आधार पे हम झाँसी की रानी की कहानी का थोड़ा सा सार लिखेंगे, जिसके अंतर्गत हम ये लिख सकते हैं कि झाँसी की रानी का नाम लक्ष्मीबाई था। रानी लक्ष्मीबाई अपने पिता की इकलौती संतान थी और नाना धुंधु पंत पेशवा उनके मुंह बोले भाई थे, जो उसे प्यार से छबीली बुलाते थे। बचपन से ही वह नाना के संग संग पढ़ी थी, उन्हीं के साथ खेली थी और रानी लक्ष्मीबाई का विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव से हुआ, परंतु विवाह के कुछ समय बाद ही राजा की आकस्मिक मृत्यु हो गई और राजा जी निस्संतान ही मृत्यु को प्राप्त हो गए। रानी की कोई संतान नहीं थी, इसलिए जो लॉर्ड डलहौजी था उसने बहुत अच्छा मौका पाया और उसने झांसी पर अपना झंडा फहरा दिया और झांसी पर अपना कब्जा कर लिया। जब रानी ने ये सब कुछ देखा तो वह क्रोधित हो गई और उन्होंने युद्ध का ऐलान कर दिया। युद्ध का सारा सामान उन्होंने जोड़ लिया और वो युद्ध में वीर पुरुष की बाती भांति खड़ी हो गई। लेफ्टिनेंट वॉकर को उन्होंने सबसे पहले परास्त किया, वह भी जख्मी होकर भाग गया। फिर रानी सबको परास्त करती हुई कालपी पहुँची। वहाँ पर उनका घोड़ा थक कर मर गया क्योंकि घोड़ा जो था वो नया था। यमुना के किनारे उन्होंने फिर अंग्रेज़ों को हराया और ग्वालियर पर अधिकार कर लिया। अंग्रेज़ों की सेना ने फिर से रानी को घेर लिया और इस बार उनके सामने जनरल स्मिथ स्मिथ था। रानी ने उसे भी हरा दिया और रानी के साथ उनकी जो दो सखियाँ थी, काना और मंदरा, उन्होंने भी युद्ध में भारी धूम मचाई। और जनरल स्मिथ को रानी ने जब परास्त कर दिया तो पीछे से हीरोज ने आकर उन्हें घेर लिया और फिर भी रानी दुश्मनों से घिरी हुई लड़ती रही और सबको परास्त करती रही। लेकिन एक नाला आया जहाँ पर उनका घोड़ा रुक गया और वहाँ पर जो अंग्रेज़ घुड़सवार थे पहुँच गए और उन्होंने चारों तरफ़ से लक्ष्मीबाई को घेर कर उन पे वार पर वार करने लगे, जिस वजह से रानी घायल हो गई और वहीं पर वीरगति को प्राप्त हो गई। और जब उनकी मृत्यु हुई तब वो केवल तेईस वर्ष की थी। तो इतनी कम उम्र में इतनी बहादुरी दिखाने के बाद वो वीर गति को प्राप्त हो गई। तो हमारा बचपन और उनके बचपन में बहुत अंतर है, क्योंकि हमारे बचपन में हम खिलौनों से खेलते हैं, गुड्डे गुड़ियों से खेलते हैं, अपनी सहेलियों के साथ खेलते हैं। लेकिन झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की जो सहेलियाँ थी, वो क्या थी? बर्छी, ढाल, कृपाण, जो भी युद्ध के हथियार होते हैं, वो सब उसके दोस्त थे। बचपन में ही वह तलवार चलाना सीख चुकी थी। वीर शिवाजी की कहानियाँ उनको मुंहजबानी याद थी। और उन्हें कौन से खेल पसंद थे? नकली युद्ध करना, दुश्मनों को घेरने के तरीके ढूंढना, शिकार खेलना, किले तोड़ना, ये सब उनके प्रिय खेल थे। और हम बच्चों के प्रिय खेल जो होते हैं, वो खिलौनों से खेलना होती है। और आजकल की अगर हम बच्चों की बात करें तो वो फ़ोन पे गेम खेलना पसंद करते हैं, कंप्यूटर पे गेम खेलना पसंद करते हैं। तो हमारे बचपन में और झांसी की रानी के बचपन में बहुत अंतर है। उसके बाद हमारा अगला प्रश्न है कि वीर महिला की इस कहानी में कौन कौन से पुरुषों के नाम आए? इतिहास की कुछ अन्य वीर स्त्रियों की कहानियाँ खोजो। तो वीर महिला की इस कहानी में कौन कौन से पुरुषों के नाम आए? तो हम ये कह सकते हैं कि वीर महिला की इस कहानी में निम्नलिखित पुरुषों के नाम आए, जैसे नाना धुंधु पंत, तांतिया, चतुर चतुर अजीमुल्ला सरनाम, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह, सैनिक अभिराम। ये सभी वो नाम हैं जो इस महान युद्ध में काम आए। और इसके अलावा इतिहास की अगर हम कुछ वीर स्त्रियों की बात करें तो झांसी की रानी की जो दो सखियाँ थी काना और मंदरा, हम उनके नाम भी ले सकते हैं। उसके अलावा कित्तूर की रानी चेन्नम्मा का नाम हमने सुना है, रजिया सुल्तान का नाम हमने सुना है, चित्तौड़ की रानी पद्मिनी का हमने नाम सुना है। तो ऐसी बहुत सी वीर स्त्रियाँ हैं जिनके विषय में हम कहानियाँ ढूंढ सकते हैं और उन पर कुछ कहानियाँ, उन पर कुछ पंक्तियाँ लिख सकते हैं।
हमारा अगला प्रश्न है, कविता में स्वाधीनता संग्राम के किस दौर की बात की गई है? तो कविता में सन अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संग्राम के समय की बात की गई है, यानी ये कविता जो है सन अठारह सौ सत्तावन की है। उस समय अंग्रेजों ने देश की विभिन्न रियासतों पर कब्जा जमाना शुरू कर दिया था, अर्थात सभी राज्यों पर वो एक एक करके अपना कब्जा किए जा रहे थे। आम जनता पर उनका अत्याचार बढ़ता जा रहा था। राजाओं और नवाबों की मान मर्यादा को भी उन्होंने मिट्टी में मिला दिया था। सरेआम वे रानियों के और बेगमों के कपड़ों और गहनों की नीलामी किया करते थे। इन कारणों से देशवासी देशवासियों में उनके विरुद्ध आक्रोश उत्पन्न हो गया था और क्रांति की लहर फूट पड़ी थी। तो ये कविता उस स्वाधीनता संग्राम के दौर की हमें याद दिलाती है। हमारा अगला प्रश्न है, सुभद्रा कुमारी चौहान लक्ष्मीबाई को मर्दानी क्यों कहती है? आपने देखा होगा कि कविता के हर पद्यांश के अंत में लिखा हुआ है कि खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, यानी मर्दों के समान लड़ने वाली कौन थी? झाँसी की रानी थी। तो ऐसा सुभद्रा कुमारी चौहान ने क्यों कहा? ऐसा सुभद्रा कुमारी चौहान ने इसलिए कहा क्योंकि जो रानी लक्ष्मीबाई थी उनके अंदर वीरता, साहस, हिम्मत, ताकत, युद्ध कौशल, घुड़सवारी, तलवारबाजी, जो ये मर्दों के गुण होते हैं और मर्दों के कार्य माने जाते हैं, ये सारे गुण उनके अंदर थे। इतिहास में पहली बार एक स्त्री इन गुणों और स्वभाव के साथ अवतरित हुई थी, यानी इन सभी गुणों के साथ एक स्त्री ने इस धरती पर जन्म लिया था, इस भारत देश पर जन्म लिया था और उन्होंने जमकर दुश्मनों से लोहा लिया और दुश्मनों के दांत खट्टे कर दिए, यानी युद्ध में उन्हें परास्त कर दिया, युद्ध में उन्हें हरा दिया। यही कारण है कि सुभद्रा कुमारी चौहान रानी लक्ष्मीबाई को मर्दानी कहती हैं, यानी मर्दों के समान लड़ने वाली, मर्दों के समान डटकर सबका मुकाबला करने वाली। अगला प्रश्न है, बर्छी, कृपाण, कटारी उस जमाने के हथियार थे, आजकल प्रयोग में लाए जाने वाले हथियारों के नाम लिखो। तो उस जमाने में सन अठारह सौ सत्तावन में बर्छी, कृपाण, कटारी, तलवार इत्यादि का प्रयोग किया जाता था युद्ध में। और आज के ज़माने में हम कौन से हथियारों का प्रयोग करते हैं? आजकल हमारे पास बहुत सारे आधुनिक हथियार हैं जो कि तकनीकी क्षमता से सुसज्जित हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि आज के आधुनिक हथियारों के अंतर्गत तकनीकी क्षमता से सुसज्जित बंदूकें हम ले सकते हैं, पनडुब्बी, हवाई जहाज, समुद्री जहाज, परमाणु अस्त्र, पिस्टल, टैंक, एटम बम, तोप, मिसाइलें, ये सब ले सकते हैं। इसके अलावा अगर हम अभी की बात करें, थोड़े दिनों पहले की, तो फ्रांस से आए राफेल विमान की बात कर सकते हैं, अमेरिका से आने वाले फाइटर जेट की बात कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत से हथियार हैं जो आज के समय में हम शत्रुओं को हराने के लिए प्रयोग करते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, नीचे लिखे वाक्यांशों, वाक्य के हिस्सों को पढ़ो। तो बच्चों यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर नौ वाक्य दिए गए हैं, वाक्य के हिस्से दिए गए हैं, ये पूरे वाक्य नहीं है, ये वाक्य के हिस्से हैं। जैसे झाँसी की रानी, मिट्टी के घड़े, रशीद का दफ्तर, जैसिका का भाई, पाँच मील की दूरी, रेशमा के बच्चे, प्रेमचंद की कहानी, नहाने का साबुन, बनारस के आम। तो यहाँ क्या चीज़ आप देख रहे हैं? का, के और की दो संज्ञाओं का संबंध बताते हैं, यानी का, के, की जो है ये दो संज्ञाओं को आपस में जोड़ने का काम करते हैं, दोनों का एक दूसरे से संबंध बताते हैं। ऊपर दिए गए वाक्यांशों में अलग-अलग जगह इन तीनों का प्रयोग हुआ है। ध्यान से पढ़ो और कक्षा में बताओ कि का, के, की का प्रयोग कहाँ और क्यों हो रहा है। तो बच्चों हमने व्याकरण के अंतर्गत कारक पढ़े थे, जिसके अंतर्गत हमने संबंध के जो हमारे विभक्ति चिन्ह थे वो क्या थे? का, के, की, यानी संबंध के विषय में जो बताते हैं वो कौन से परसर्ग हैं? का, के, की। तो आप यहाँ देखेंगे कि झाँसी की रानी, झाँसी की रानी में आ, का, के, की ये हम जैसे पुल्लिंग स्त्रीलिंग के आधार पर प्रयोग करते हैं वाक्यों में। तो झाँसी की रानी, क्योंकि रानी जो है स्त्रीलिंग है इसलिए यहाँ पर क्या आया, इसलिए रानी से पहले क्या लग गया? की। उसी प्रकार मिट्टी के घड़े, अब ये जो है क्योंकि एक की बात नहीं हो रही, बहुवचन की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पर क्या हो गया? के। रशीद का दफ्तर, अब पुल्लिंग है रशीद तो इसलिए यहाँ पर का। जैसिका का भाई, भाई भी पुल्लिंग है तो का आ गया। पाँच मील की दूरी, जो दूरी है वो स्त्रीलिंग शब्द है इसलिए यहाँ की आ गया। रेशमा के बच्चे, यहाँ पर बहुवचन है इसलिए के आ गया। प्रेमचंद की कहानी, कहानी स्त्रीलिंग शब्द है इसलिए यहाँ की आ गया। साबुन पुल्लिंग शब्द है इसलिए नहाने का साबुन आ, का आ गया। और बनारस के आम, आम पुल्लिंग शब्द है और बहुवचन है इसलिए यहाँ पर क्या आ गया? के आ गया। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इन वाक्य के अंशों में संबंध कारक का प्रयोग किया गया है। तो बच्चों आज हमने झाँसी के रानी के प्रश्नोत्तर पर चर्चा की और अगली बार मैं एक नए पाठ के साथ फिर उपस्थित होंगी। धन्यवाद।